आज की तारीख में महँगाई जहाँ चरम पर है, वहीं दूसरी ओर बैंकिंग सर्विसेज भी महँगे होते जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अब जो है एक से अधिक खाता रखने पर आपके जेब कहीं ज़्यादा अब खाली होने वाले हैं। पहले paytm payment bank और अब Airtel Payments Bank. जी हाँ, पहले paytm payment bank ने अपनी नई दरें रिवाइज करी जो कि एक मई से स्टार्ट होने वाली है, जिसमें कई सारे चार्जेस जोड़े भी गए हैं, कुछ चार्जेस को कम भी किया गया है, लेकिन चार्जेस बढ़ी है ओवरऑल मिलाकर। अब paytm Payments Bank के बाद Airtel ने अपने ग्राहकों के लिए, उनके बताया जाता है कि 60 मिलियन ग्राहक है, तो इन 60 मिलियन ग्राहकों को एक बहुत बड़ा झटका लगा है, क्योंकि एयरटेल पेमेंट बैंक ने यहाँ पर एक नई चार्जेस की शुरुआत करी है। अब तक आपको virtual debit card पर किसी भी तरीके के चार्जेस नहीं देने होते थे और किसी भी बैंक में नहीं लगते, अगर हम India Post payment bank को छोड़ दें, क्योंकि India Post payment bank भी virtual debit card पर आपसे आ, कुछ चार्जेस लेती है। तो यहाँ पर एयरटेल पेमेंट बैंक ने भी तय किया है आपसे virtual debit card पर यहाँ पर चार्जेस लेने का, और चार्जेस कुछ इस प्रकार से हैं कि virtual debit card अगर आप लेते हो तो उसका एनुअल मेंटेनेंस चार्ज आपको पच्चीस रुपया प्लस जीएसटी लग जाएगा। जी हाँ, virtual debit card जिस भी अकाउंट से आपका लिंक है वहां पर आपको पच्चीस रुपया प्लस अठारह परसेंट की जीएसटी होती है, तो वो आपको लगने वाला है, यानी कुल मिला के तीस रुपया के आसपास आपको यहाँ पर लगने वाला है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों को मैसेज आना स्टार्ट हो चुका है। अब कब से ये लागू होगी, तो 30 अप्रैल 2023 से ये चीजें लागू हो जाएगी कि आपके virtual debit card पर आप लोगों को लगभग उनतीस तीस रुपया के आसपास देना होगा। और यहाँ पर आपको बता दें कि virtual debit card physical debit card की तरह ही काम करता है, आप उससे ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस वगैरह कुछ भी कर सकते हो, बाकी आप कैश नहीं निकाल सकते हो एटीएम में जाके, लेकिन इसीलिए इसमें जो चार्जेज है वो कम की है। और जैसा कि अभी नॉर्मली अगर फिजिकल debit card होता है तो उसका चार्ज जो है करीब डेढ़ सौ से ढाई सौ के बीच में होता है, लेकिन यहाँ पर आपको पच्चीस रुपया प्लस जीएसटी देना ही होगा। बाकी हो सकता है कि और भी बैंकिंग चार्जेस में बहुत जल्द ही एयरटेल पेमेंट बैंक भी बदलाव करे, क्योंकि उधर paytm payment bank ने बहुत सारे बदलाव किए हैं। तो अगर आप paytm payment bank के अकाउंट होल्डर है तो एक बार हमारे चैनल पर विजिट कर लीजिए, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर आई बटन को खंगाल लीजिए, कौन से चार्जेस नहीं आए हैं उसके बारे में पता चल जाएगा। बाकी यहाँ पर Airtel की बात करें तो Airtel ने बस अभी virtual debit card पर ही एक नया चार्ज लगाया है। अब देखते हैं कि बैंकिंग बैंकिंग नियमों में क्या बदलाव होता है, क्या कौन से चार्जेस रिवाइज होती है, वो सब देखना शेष है। चूंकि payments bank कर क्या सकता है बस ट्रांजेक्शन चार्जेस और बस virtual debit card पर तो आपको लग ही गया। तो अगर आप भी एयरटेल पेमेंट बैंक के कस्टमर है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपको ये मैसेज मिला है कि नहीं। लेकिन 30 अप्रैल से सभी लोगों को लगना स्टार्ट हो जाएगा पच्चीस रुपया plus GST charge virtual debit card पर। बाकी अगर आपके पास एक से अधिक बैंक अकाउंट है और अगर आप उसको ना के बराबर यूज करते हैं तो अब बंद कर देने में ही भलाई है, क्योंकि बेवजह बैंकों को चार्जेस देना सही नहीं होता है। और बहुत सारे अगर बैंक रखते हैं तो इनकम टैक्स अगर आप फिल करते हो तो सारे बैंक के ट्रांजैक्शंस की ब्यौरा आपको देना होता है कि कहाँ से कितना इंटरेस्ट आपने अर्न किया है, उसी पर इनकम टैक्स लगता है। तो इसीलिए ज़्यादातर बैंक अकाउंट आप ना रखें, एक दो रखिए बहुत हुआ, अगर ज़रूरी है तो, अगर इस्तेमाल नहीं करते हैं तो, अगर इस्तेमाल करते हैं तब तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी आप लोगों को।
वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.